Everyone, students, today we are going to do adjectives degrees of comparison. Degrees of comparison, comparison यानी तुलना करना किसी चीज से। अब जैसे कि कई बार क्या करते हैं हम हम या आप कई बार अपनी हाइट अपने फ्रेंड्स के साथ करते ना कंपेयर कि मैं तेरे से लंबा हूँ, साथ खड़े होकर मापते हैं कि मैं तो तुझसे लंबा हूँ, या अपने भाई बहनों के साथ देख मैं तो तेरे से लंबा हूँ, दैट इज कंपैरिजन। ठीक है, तो adjective tell something more about a noun. We may even compare one thing with one or more than one thing. हम किसी को एक चीज से या एक से ज्यादा चीजों के साथ भी कंपेयर कर सकते हैं। ठीक है, adjective helps us in comparing person and things. Adjectives क्या हेल्प करते हैं हमें पर्सन या थिंग्स को कंपेयर करने में। अब लेट्स सी द एग्जांपल. पहले हम ये देखिए degrees, three degrees of comparison. Comparison के थ्री डिग्रीज हैं, पॉजिटिव, कंपैरेटिव एंड सुपरलेटिव। अब चलिए हम इसे ये देखिए पिक्चर, पिक्चर के थ्रू अंडरस्टैंड करते हैं। अब ये बैग है, इस बैग को क्या नाम दिया गया है? एक्स। क्या नाम दिया गया है? एक्स। ठीक है, और ये दूसरा बैग है, इसको क्या नाम दिया गया है? वाई, और इसको दिया गया है जेड। ठीक है, अब ये बैग जो है यू कैन सी, हम कहेंगे this is a big bag. ठीक है, अब अगर हम इस और इस बैग के बीच में तुलना करें तो ये वाला बैग इससे बड़ा है, है ना बड़ा, ये वाला बैग इससे बड़ा है। ठीक है, तो this bag is bigger than this, यानी वाई बैग जो है एक्स बैग से क्या है? बड़ा है, बिगर है। वाई बैग एक्स बैग से बड़ा है। और ये वाला बैग यानी जेड बैग सबसे बड़ा है। अब इसको तो किसी एक से तुलना कर ही नहीं रहे हम, तो सबसे कि भाई सबसे बड़ा कौन सा बैग है? ये वाला बैग। तो ज, अब जो बिग है, बिग हुआ हमारा पॉजिटिव डिग्री, बिगर हुआ हमारा कंपैरेटिव डिग्री, और बिगेस्ट हुआ हमारा सुपरलेटिव डिग्री। कौन कौन से? बिग हुआ पॉजिटिव, बिगर हुआ कंपैरेटिव और बिगेस्ट हुआ सुपरलेटिव डिग्री। ओके, तो जब हम दो में कंपेयर करते हैं, जैसे कि Y bag is bigger than X, than X, ठीक है, तो T H A N than, Y bag is bigger than X, और Z bag is the biggest, is the biggest. अब देखिए the adjective big, bigger, biggest. अब ये क्या है? डिफरेंट फॉर्म्स या डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव। जैसे कि मैंने बताया कितने डिग्रीज ऑफ फॉर्म है एडजेक्टिव के, थ्री है, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और superlative. Big is positive, bigger है कंपैरेटिव एंड बिगेस्ट है superlative. When we say the bag is big, जब हम कहते हैं कि bag, this bag is big, हम सिंपल बोल रहे हैं बैग के बारे में कि एक्स बैग जो है वो बिग है, ठीक है ना। तो हमें अब इन दोनों को छोड़ दीजिए, ठीक है। हम सिंपल इस बैग के बारे में बात करें, दिस बैग इज बिग या X bag is big. Simple बता रहे हैं कि एक्स बैग जो है वो बिग है, ठीक है। हम इसे किसी से अभी कंपेयर नहीं कर रहे, सिंपल बता रहे हैं दिस बैग इज बिग। लेकिन जब हम बोलते हैं कि Y bag is bigger than X, Y bag is bigger than X, तो हम वाई की तुलना एक्स से कर रहे हैं ना। अब जैसे आप बोलते हो मैं तो तेरे से लंबा हूं, तो आप अपनी तुलना किससे कर रहे हो? अपने फ्रेंड के साथ या अपनी बहन या भाई के साथ कि मेरी हाइट तो तुझसे ज्यादा लंबी है। तो जब हम एक को दूसरे से तुलना करते हैं तब क्या आता है? Comparative degree, bigger. So we say the bag Y is bigger than X, ठीक है। जब हम दो चीजों में तुलना कर रहे हैं, ठीक है, एक्स और वाई, तो हमने क्या यूज किया? कंपैरेटिव डिग्री। और जब हम कहते हैं कि the bag Z is biggest of all, कि जेड बैग तो सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा, तो जब हम कह रहे हैं सबसे बड़ा, यानी किसी एक चीज से तो नहीं कर रहे, हम सबसे ही कह रहे हैं कि सबसे बड़ा है, तो हम सुपरलेटिव डिग्री यूज करते हैं biggest. The bag Z is the biggest of all, यानी एक से ज्यादा से तुलना कर रहे हैं हम, एक के साथ जब दो के बीच में तुलना होती है तो हम कंपैरेटिव डिग्री यूज करते हैं, ठीक है। और जब सबसे ज्यादा यानी एक से भी ज्यादा, सबसे बड़ा कह रहे हैं, तो हम सुपरलेटिव डिग्री करते हैं यूज, ठीक है। Now come on worksheet 41. Look at the given example and fill in the blanks while you learn to form degrees of comparison by adding ER, EST to the positive forms. ये हमारी पॉजिटिव फॉर्म है। हमने 3 डिग्रीज ऑफ कंपैरिजन है ना, पॉजिटिव, कंपैरेटिव, सुपरलेटिव, ठीक है। तो ये पॉजिटिव है। अब पॉजिटिव डिग्री के हमने कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनानी है बाय एडिंग ई आर और ई एस टी, ठीक है। लेट्स डू इट। जैसे कि फास्ट, फास्टर, फास्ट में हमने ई आर यूज किया तो बन गई कंपैरेटिव, और ई एस टी यूज किया बन गया सुपरलेटिव, ठीक है। तो fast, faster, fastest. Next is great, ठीक है, ग्रेट। अब ग्रेट की सुपरलेटिव और सॉरी कंपैरेटिव होएगी ग्रेटर, सुपरलेटिव हो जाएगी ग्रेटेस्ट, ठीक है। Next is small, smaller, smallest. Next is high, higher, highest.
Sweet, sweeter, sweetest. ठीक है, जब हम दो चीजों में कंपेयर करेंगे तब कंपैरेटिव यूज करेंगे। सिंपल बात करेंगे कि राहुल रन्स फास्ट, राहुल तेज दौड़ता है। अगर हम बोलें कि राहुल तो राज से भी ज्यादा तेज दौड़ता है तो हम करेंगे Rahul runs faster than Raj, क्योंकि हम राज से तुलना कर रहे हैं कि वो तो राज से भी ज्यादा तेज दौड़ता है तो फास्टर। और राहुल सबसे तेज दौड़ता है यानी मोर देन वन, एक से भी ज्यादा, सबसे तेज दौड़ता है तो राहुल रन्स फास्टेस्ट। ठीक है, now come on the next, thick. अब थिक पॉजिटिव है तो थिक का क्या बन जाएगा कंपैरेटिव, थिकर, और देन थिकेस्ट सुपरलेटिव। ठीक है, तो जब दो में कंपैरिजन करते हैं तो कंपैरेटिव आ गया और सबसे ज्यादा तो यस सुपरलेटिव, और नॉर्मल बात करेंगे तो पॉजिटिव। शी इज वीक, ठीक है, तो वीक की क्या हो जाएगी, वीकर, वीकेस्ट। हमने ई आर और ई एस टी ऐड करना है। ई आर हम करेंगे कंपैरेटिव में ऐड और ई एस टी करेंगे हम सुपरलेटिव में। Kind, kinder, kindest. Slow, slower, slowest. Hard, harder, hardest. Dear, dearer, dearest. Okay students, next part, B part. In case positive form ends in E, add R and S T to it. अगर ये पॉजिटिव वर्ड किसमें, ई में, ये देखिए लास्ट में क्या है, ई, ब्रेव, एबल के लास्ट में ई, लार्ज के लास्ट में ई, वाइट के लास्ट में ई है। ठीक है, ई है तो हमने क्या ऐड करना है, ओनली are और एस टी। हमने तो यहाँ ई आर और ई एस टी यूज किया था। अब देखिए फास्ट, ग्रेट, इसके एंड में ई तो नहीं है ना इन वर्ड्स के, तो हमने ई आर और ई एस टी यूज किया। अब जिन वर्ड्स के एंड में ई ऑलरेडी दिया हुआ है तो हमने सिर्फ आर और एस टी यूज करना है, जैसे ब्रेव, ब्रेवर, ब्रेवेस्ट। अब एबल सिर्फ क्या लगाना है, आर, तो एबलर और एबलेस्ट। लार्ज, ओनली आर और only S T, largest. White, whiter, whitest. ठीक है, ई ऑलरेडी दिया हुआ है, इसलिए हमने सिर्फ आर और एस टी लगाना है कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में। ठीक है, नाउ नेक्स्ट इज वाइजर। ठीक है, वाइज का क्या बन गया? Wiser, wisest. Fine, finer, finest. Gentle, gentler, gentlest. ठीक है, ई ऑलरेडी दिया है तो हमने आर और एस टी लगाना था। Now come the next, adjectives ending in Y, यानी ऐसे वर्ड जो पॉजिटिव डिग्री है, देखिए प्रिटी, बिजी, ड्राई, हैप्पी, क्या है? वाई है। ठीक है, and has consonant before it, Y से पहले कॉन्सोनेंट हो, जैसे T, S, R, P, V, L, R, ये सब क्या है? कॉन्सोनेंट है। तो जो वाई है वो आई में चेंज हो जाएगा और उसके बाद हमने क्या लगा देना है? ई आर और ई एस टी। जैसे प्रिटी, तो वाई की जगह क्या आ गया? आई और ई आर और ई एस टी तो हमने लगाना ही है कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए। ठीक है, तो बिजी, तो वाई कट गया, क्या आया? आई, तो बिजियर, बिजिएस्ट। ई आर और ई एस टी तो हमने लगाना है, बस वाई की जगह क्या आ जाएगा? आई आ जाएगा। क्या आ जाएगा? आई आ जाएगा। ठीक है, कंपैरेटिव में ई आर और सुपरलेटिव में E S T. Happy, happier, happiest, बस वाई की जगह आई आ जा रहा है और ई आर और ई एस टी तो हमने लगाना ही लगाना है। ठीक है, heavier, heaviest, lovely, lovelier, loveliest, merry, merrier, merriest. ठीक है, वाई से पहले कॉन्सोनेंट आया तो हमने वाई की जगह क्या लगाया? आई लगा दिया और ई आर और ई एस टी तो आना था। और अगर in the case the Y has a vowel before it then Y is not change into I and E R और E S T are added respectively.
अब वाई से पहले क्या था? कॉन्सोनेंट था। लेकिन अगर वाई से पहले वॉवल होता, वॉवल साउंड जैसे गे, ए, वॉवल साउंड कौन से होते हैं? फाइव होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू, ये क्या होते हैं? वॉवल्स होते हैं ना साउंड। तो वाई से पहले अगर वॉवल साउंड है तो वाई जो है आई में चेंज नहीं होगा, सिर्फ ई आर और ई एस टी लग जाएगा। जैसे गे, ए, तो वाई से पहले साउंड आ रही है वोवल की तो ई आर लगा दिया, गेयर और गेस्ट, ई एस टी लगा दिया। इसी तरह ग्रे, ए, वोवल साउंड आ रहा है तो क्या बन जाएगा? वाई का आई नहीं बनेगा, ई आर और ई एस टी लग जाएगा, ग्रेएस्ट। ठीक है।